गुद मॉर्निंग दोस्तो देखे दोस्तो अगर आपको मैंने रिपोर्टिंग के बारे में तो कई बार बता है कि कब रिपोर्ट करना चाहिए क्यू नहीं लेकिन अगर किसी को पता नहीं कि एक मैं आपको डिटेल बताता हूँ अगर आपके प्लांट में इसा नजर आए त आपको प्लांट को तुरंट रिपोट करना चाहिए तो देखे ये प्लांट काफी अच्छा है हेल्थी है लेकिन ये तीन-चार सालों से एखे पोट में है तब ये हाइट इसके पांच फूट के आसपास हो गए पांच फूट से जड़ा तो देखे मैं आपको दिखाता हूं ये देखे ये फ्लावर आप देखे अगर आपके प्लांट में इस तरह से फ्लावर खिलने शुरू हो जाए ये देखे ये सब नॉर्मल है लेकिन ये फ्लावर देखे और एक फ्लावर अल्रीडी ड्रॉप हो गया तो अगर आपके प्लांट में इस तरह से फ्लावर शुर भी कर सके तो इसके प्लांट में जो है निट्रेशन की कमी आने शुरू हो जाएगी और इसकी वजह से देखे फ्लावरिंग में डिफॉर्मेशन शुरू हो जाएगा तो इसका मतलग है प्लांट को रिपोर्ट करना चाहिए तो यही है एक छोटा सा टीप्स आपको हमेशा याद राखना है कि आपके प्लांट में इस तरह से शुरू हो जाए तो रिपोर्ट कर दिजह देखे यह फ्लावर देखे यह भी दिफॉर्म हुआ है यह दिखे एक चुली वीडियो में यलो टॉन बहुत ज्यादा आ रहा है क क्यों पटा नहीं मुझे तो बस इतना ही वीडियो में आप यह मैं टीप समय सा याद रखें